नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल गरुड़ धर्मार्थ पर। दोस्तों, आप सभी लोगों का दिल से स्वागत करते हैं। तो चलिए आज की यह प्रस्तुति शुरू करते हैं। दोस्तों, मुझे यह तो नहीं पता कि आपकी उम्र 10 साल है या 15 साल है या 20 साल हो सकता है, इससे भी अधिक हो, परंतु इस बात का तो मुझे पता नहीं आपकी उम्र कितनी है, लेकिन मुझे यह पता है आपके दिमाग में यह सवाल कभी ना कभी आए ही होंगे, जैसे मनुष्य का भाग्य कब लिखा जाता है, क्या भाग्य भगवान पहले से ही तय करके रखता है, कौन लिखता है, क्या कर्म से भाग्य को बदला जा सकता है। इन सभी प्रश्नों का जवाब इस प्रस्तुति में आपको बताने का प्रयास करेंगे। दोस्तों, हमारा भविष्य पहले से ही लिखा होता है, ऐसा कई लोग मानते हैं अथवा कई लोग इस बात को पूर्ण रूप से नकार देते हैं। यह प्रश्न हमेशा से ही बहस का विषय बना रहता है। कहा जाता है कि जैसा हम इस जन्म में करते हैं वैसा परिणाम हमें अगले जन्म में मिलता है, जो कि कुछ हद तक यह बात सही भी है। दोस्तों, कृष्ण कथा में हम देखते हैं कि आकाशवाणी हुई थी कि देवकी का आठवां पुत्र कंस का वध करेगा, लेकिन कंस ने यह बात सुनकर कहा कि वह मेरा अंत तो तब करेगा जब मैं उसको उत्पन्न होने दूंगा। इस सोच के साथ जब भी देवकी की कोख से कोई बच्चा जन्म लेता तो कल सुबह आकर उसके जन्म से कुछ घंटों के भीतर ही मौत की नींद सुला देता था। लेकिन जब देवकी के आठवें पुत्र की बारी आई तो विधि विधान साथ जन्म भी लिया और बाद में कंस का वध भी किया। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि कंस की मृत्यु की भविष्यवाणी हो चुकी थी। साथ ही कंस के जन्म से ही लिख दिया गया था कि उसकी मृत्यु कैसे होगी और किसके हाथों होगी। यही नहीं दोस्तों, इस संसार में जो भी मनुष्य जन्म लेता है उसके बारे में भविष्य पहले से ही लिख दिया जाता है। मनुष्य का जन्म कैसे होगा, कौन सी जगह होगा और उसके जीवन में कौन-कौन सी परेशानियां आएंगी, विधि का विधान है और इसे चाहकर भी नहीं बदला जा सकता। इसके साथ ही आपको यह बता दे कि कई ऐसे पौराणिक शास्त्र एवं ग्रंथ मौजूद है जिनमें कई महापुरुषों के भाग्य पहले से ही लिखे होने के प्रमाण मिलते हैं, जैसे हम रामायण में देखते हैं। पहले से ही तय था कि भगवान श्री राम को चौदह सालों का वनवास मिलेगा, अर्थात इसके पीछे का कारण भगवान श्री राम के हाथों रावण का वध होना था। इससे आप ही सोचो कि अगर माता कैकेयी मंथरा के बहकावे में ना आती, ना ही श्री राम को माता सीता के साथ वनवास के लिए जाना पड़ता, तो सोचे रावण का वध श्री राम के हाथों कैसे संभव होता। यह सब कैसे होना था, यह सब पहले से लिखा जा चुका था, जिससे कि यह सभी के समय से संभव हो पाए। इसी तरह हर एक प्राणी का भाग्य लिखा जा चुका है। हम सब नाटक के छोटे से पात्र हैं, जिनका किसी न किसी उद्देश्य के चलते इस संसार में जन्म हुआ है। लेकिन यह बात भी गलत नहीं है, आपकी किस्मत आपके कर्म पर आधारित है। वह कहावत तो आपने सुनी ही होगी कि जैसा दोगे वैसा पाओगे। अगर आप अच्छे और पुण्य के काम करते हैं तो आपके साथ सदैव अच्छा ही होगा, लेकिन अगर आपने जीवन में हमेशा बुरे काम किए हैं, ज़्यादातर है कि आपको उसका दुष्प्रभाव इसी जन्म में देखने को मिल जाएगा। अर्थात आपने अगर बबूल रूपी बुरे कर्म किए हैं तो आपको आम के फल कैसे मिल जाएंगे। इसलिए हमारे शास्त्रों में हमेशा धर्म और पुण्य के कर्म करने की प्रेरणा दी गई है, क्योंकि यही वह रास्ता है जो हमें इस जन्म मरण के चक्कर से बाहर निकाल सकता है, वरना बुरे कर्म करने वालों को तो भगवान के चरणों में भी स्थान नहीं मिलता। यही नहीं दोस्त, तुलसीदास जी ने भी इस बात को स्पष्ट रूप से एक चौपाई में कहा है कि कर्म ही प्रधान है, यानी कि जैसा मनुष्य कार्य करेगा वैसा उसे फल मिल जाएगा। इसी के साथ एक यह बात सामने आती है कि पांडव पुत्र अर्जुन के हाथों कर्ण का वध हुआ था। अर्जुन ने कहा कि माधव मेरे हाथ कांप रहे थे और यह क्या आपने मेरे अपने ही श्रेष्ठ का वध मेरे हाथों लिख दिया, यह कैसा भाग्य है। तो पर श्री कृष्ण ने कहा, पांडव पुत्र मैं कौन होता हूँ किसी मनुष्य को प्राण देने वाला, यह तो करने का फल है। जिस तरह उसने जीवन में कर्म किए उसे उसके फल स्वरूप परिणाम मिल गया। हाँ, जीवन में किस स्तर पर फूल मिलेंगे या कांटे, यह मनुष्य खुद कर्मों के द्वारा तय करता है। श्री कृष्ण ने कहा, तुमने अधर्म के विरोध में स्वर उठाया और धर्म का रास्ता चुना, जबकि करने अधर्म का रास्ता तो मैं क्या कर सकता था, लेकिन फिर भी मैंने उन्हें कई विकल्प दिए, परंतु उसने हर बार दुर्योधन और उसकी मित्रता को आवश्यक समझा। भागवत गीता के किस अध्याय में हमें यह सीखने को मिलता है, हमें भगवान कुछ अवसर जरूर देता है जिससे कि हम अपने किए गए बुरे कर्मों का पश्चाताप करके सही राह पर आ सकते हैं। अंत में यही कहना चाहूँगा कि अवश्य ही हमारा भविष्य लिखा जा चुका है, लेकिन कर्मों के आधार पर ही हमें फल मिलता है। तो दोस्तों, आज की प्रस्तुति को समाप्त करते हैं और जल्द ही नई प्रस्तुति लेकर आएंगे। तब तक आप लोग इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और इसी तरह हमारे इस चैनल पर अपना प्यार बनाए रखें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए।